हेलो आप देख रहे हैं फिल्मी बीट मैं हुआ का कपिल शर्मा का शो अब कुछ खास नहीं रह गया है खास कर जब डॉक्टर मशूर गुलाटी उसका पार्ट नहीं है कपिल और सुनील ग्रोवर की फाइट के बाद उनका पहला एपिसोड टेली कास्ट हुआ जिसमें सुनील ग्रोवर, चंदन प्रभाकर और अली अजगर मौजूद नहीं थे इस शो में तापसी पन्नू और मनोज वाजपई अपनी फिल्म नाम शबाना का प्रमोशन करने आये थे पूरे एपिसोड में कपिल शर्मा, रोचेला राओ, सुमोना, चक्रवर्ती और कीकु शारदा अलग-अलग भेज बदल कर आते रहे शो के हाइलाइट रहे मनोज वाजपई जिनोंने अपने कोस्टार अमिता बच्चन और नवाजुतीन सिद्धिकी की नकल उतार के शो में जान भर दी शो के जोक्स बहुत ही खराब थे और ना ही तापसी और ना ही मनोज वाजपई उनको समझ पाए और कंफ्यूस से नजर आए होस बनने के साथ साथ कपिल ने शो में चाचा की भी भूमी का निभाई कपिल ने ये भी बोला कि सुनील एक शो के लिए पूने गए वे हैं जिसकी वज़ह से वो शो की शूट नहीं कर पाए लेकिन अब ऐसा लगता है कि सुनील ग्रोवर और कपिल शर्मा एक साथ नजर नहीं आ पाएंगे अलाकि कपिल ने ट्राइ किया कि वो अपने शो को कुछ पनी बना पाएं लेकिन उनके जोक्स किसी को ज़ादा हसा नहीं पाए तो अब ऐसा लगता है कि अगर डॉक्टर मशूर गुलाटी वापस नहीं आएंगे तो कपिल शर्मा का शो डबबा गुल हो सकता है इस वीडियो में फिलाल इतना ही बॉलिव और टीवी की बाकी खबरों के लिए लॉगाउंट कीजिए फिल्मी बीट डॉट कॉम पे और इस वीडियो को शेर और लाइक करना ना भूलें साथी साथ फिल्मी बीट यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें